हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज हम लोग उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड यानी कि उत्तर प्रदेश का जो साठ हज़ार वैकेंसी आई है उसके बारे में डिटेल्स में सब कुछ समझेंगे कि उसमें क्या क्या है, कौन कौन आवेदन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता, किस प्रकार की क्या क्वालिफिकेशन चाहिए इत्यादि सब कुछ के बारे में A to Z स्टडी करेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले पुलिस भर्ती के चरण। पहला आवेदन पत्र, दूसरा है लिखित परीक्षा। पहले आवेदन पत्र होगा, आपसे आवेदन पत्र लिया जाएगा ऑनलाइन फॉर्म, उसके बाद लिखित परीक्षा ली जाएगी, फिर पीएसटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और उसके बाद पीईटी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। विज्ञापन संख्या है एक एक सौ पचास दो हज़ार तेईस, दिनांक तेईस बारह दो हज़ार तेईस। ये विज्ञापन संख्या सिर्फ उन लोगों की जरूरत पड़ती है जो सरकारी नौकरी में है और फिर से आवेदन करना चाहते हैं, उनको परमिशन परमिशन लेने के लिए जरूरत पड़ती है, बाकी आपको विशेष फर्क नहीं पड़ता इससे। विज्ञापन संख्या ये है। पदों की कुल संख्या है साठ हज़ार दो सौ चौवालीस, जिसमें से जनरल के लिए चौबीस हज़ार एक सौ दो पोस्ट, ई डब्ल्यू एस के लिए छः हज़ार चौबीस पोस्ट, ओ बी सी के लिए सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ पोस्ट, एस सी के लिए बारह हज़ार छः सौ पचास और एस टी के लिए एक हज़ार दो सौ चार पोस्ट हैं। आवेदन की तिथि 27 दिसंबर यानी कि सत्ताईस बारह दो हज़ार तेईस से लेकर 16 जनवरी यानी कि सोलह एक दो हज़ार चौबीस तक आवेदन हो सकता है। संशोधन जब से आप फार्म भरते हैं, फार्म भरने के बाद से लेकर 18 जनवरी तक आप संशोधन कर सकते हैं, यानी कि फार्म का डेट खत्म होने के दो दिन आगे तक संशोधन किया जा सकता है। आवेदन शुल्क जो है सबसे चार सौ रुपये लिए जाएंगे, चार सौ रुपये आवेदन शुल्क है सभी के लिए। अर्हताएं, शैक्षिक अर्हताएं जो है ये टेन प्लस टू होगा, इंटरमीडिएट टेन प्लस टू अथवा इसके समकक्ष। समकक्ष का मतलब कि जैसे कि इसके समकक्ष जो भी आता हो, जैसे कि आपने हाई स्कूल पास करके पॉलिटेक्निक करने चले गए, तीन वर्ष का पॉलिटेक्निक कर लिए और इंटर साइड हो गया, इंटर करे नहीं तो आप समकक्ष में आ जाएंगे। या हाई स्कूल पास करके आईटीआई करने चले गए, आई आईटीआई करने लग गए तो भी आप समकक्ष में आ जाएंगे, आईटीआई कर चुके हैं तो। तो इस प्रकार से समकक्ष का मतलब समझते होंगे। अपीयरिंग नॉट अलाउड, अपीयरिंग का मतलब कि टेन प्लस टू में जो अपीयरिंग है अथवा समकक्ष में जो अपीयरिंग है, अपीयरिंग का मतलब कि जो एग्जाम दे चुके हैं अभी रिजल्ट नहीं आया है, अथवा जो एग्जाम में बैठने वाले हैं, देने वाले हैं तो उनका तो रिजल्ट अभी नहीं आया होगा, तो अथवा जो एग्जाम में बैठ रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं अभी फिलहाल में, तो वो भी अपीयरिंग हुए, यानी कि जिनका कुल मिला के रिजल्ट टेन प्लस टू अथवा समकक्ष का रिजल्ट नहीं है अभी तक, वो अपीयरिंग कहलाएंगे और अपीयरिंग के लिए नॉट अलाउड। आयु सीमा, आयु सीमा जो है एक जुलाई 2023 से, आयु सीमा एक जुलाई 2023 से ली जाती है, यानी कि एक जुलाई 2030 को, 2023 को मेजर की जाएगी, 2030 को नहीं, एक जुलाई 2023 को मेजर की जाएगी, एक सात दो हज़ार तेईस को। पुरुष के लिए 18 से 22 वर्ष होगा, 18 से 22 वर्ष, और महिला अभ्यर्थी के लिए 18 से 25 वर्ष।
जन्म की बात करें अगर जन्म के आधार पर देखें तो 2 जुलाई 2001 से 1 जुलाई 2005, 2 जुलाई 2001 से 1 जुलाई 2005 के बीच में अगर आप जन्म हुआ है आपका और आप पुरुष हैं तो इसके अंतर्गत आ सकते हैं। और ये दोनों डेट इंक्लूडेड है, यानी कि दो तारीख और एक तारीख इसके इंक्लूडेड है, यानी कि आपका जन्म ही दो तारीख को ही हुआ है, दो तारीख सात, दो सात दो हज़ार एक को ही, तो भी आप इसके अंदर हैं, या आपको एक सात दो हज़ार पाँच को तो भी आप इसके अंदर हैं, यानी कि ये दोनों ही डेट इंक्लूडेड हैं। उसी प्रकार से महिला के लिए जन्म की बात करें तो दो और ये दोनों डेट इंक्लूडेड है इसमें। आयु सीमा में छूट, आयु सीमा में छूट के लिए केवल यूपी के मूल निवासियों के लिए छूट होगी। अगर आप आयु सीमा में छूट लेना चाहते हैं तो आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी होंगे तभी आपको छूट मिलेगी, अन्य स्टेट के होंगे तो आपको आयु सीमा में छूट तो नहीं मिलेगी। तो <clears throat> आरक्षण छूट के लिए किस प्रकार से होगा, तो आरक्षण को दोनों में देख लेते हैं एक ही बार में। परीक्षा में छूट किस प्रकार से आरक्षण देगा और आयु सीमा में छूट किस प्रकार से देगा। ई डब्ल्यू एस इकोनॉमिक बैकवर्ड के लिए, यानी कि ई डब्ल्यू एस के लिए दस परसेंट छूट होता है, दस परसेंट छूट मिलेगा परीक्षा में। आयु सीमा में कोई छूट इन्हें नहीं मिलेगा। ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट छूट परीक्षा में और पाँच वर्ष के लिए आयु सीमा में छूट मिलेगा। एससी के लिए इक्कीस परसेंट परीक्षा में छूट और एसटी के लिए दो परसेंट और आयु सीमा में छूट पाँच पर पाँच वर्ष। तो सबके लिए पाँच वर्ष आयु सीमा में छूट और परीक्षा में अलग अलग छूट है। ई डब्ल्यू एस के लिए दस परसेंट, ओ बी सी के लिए सत्ताईस परसेंट, एस सी के लिए इक्कीस परसेंट और एस टी के लिए दो परसेंट, जैसा कि होता है वही है स्टैंडर्ड फॉर्म में। ये वर्टिकल छूट है और हॉरिजॉन्टल आरक्षण जो है इसमें परीक्षा में छूट क्या होगा, आयु सीमा में छूट क्या होगी देखते हैं। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी होंगे उनके लिए दो परसेंट का छूट होगा इसमें और आयु सीमा में कोई छूट नहीं होगी। भूतपूर्व सैनिक अगर हैं तो उनके लिए पाँच परसेंट का छूट होगा परीक्षा में और तीन वर्ष की छूट होगी आयु सीमा में, तीन वर्ष की छूट। और तीन वर्ष उनका क्या लिया जाएगा, कुल आयु इनकी, उनकी जितनी भी उम्र है, जितनी भी आयु है उनकी, उसमें से सेना में सेवा की गई आयु, उसमें से जितना भी सेवा में, सेना में कार्य किए हैं, सेवा, सेना में सेवा जितना समय तक किए हैं उसको घटा देंगे। कुल उम्र में से सेना में जितना समय तक कार्य किए हैं उसको घटा देंगे, वहीं उनकी उम्र हो जाएगी और उस पर तीन वर्ष की छूट मिल जाएगी। होमगार्ड्स, केवल पुरुषों के लिए होमगार्ड्स का होगा, पाँच परसेंट की छूट होगा, आयु में कोई छूट नहीं होगी। और महिला में बीस परसेंट की छूट होगा और आयु में कोई छूट नहीं होगी। ध्यान देंगे, महिला चाहे वो इस स्टेट की, यूपी स्टेट की हो चाहे अदर स्टेट की हो, महिला तो महिला होगी, उसके लिए कोई इसकी जरूरत नहीं, प्रमाण पत्र की जरूरत है नहीं कि महिला आप दिखाइए प्रमाण पत्र कि आप महिला है, वो जन्म से ही महिला है, उसका सब प्रमाण महिला के लिए ही है। तो ये जो है काम, ये वाला आरक्षण जो है कि सब हर स्टेट के लिए काम करेगा महिला वाला आरक्षण।
राज्याधीन सेवाओं में कार्यरत कर्मचारियों के लिए पाँच वर्ष की छूट मिलने लगी, जो प्रारूप फाइव देंगे। पाँच वर्ष राज्याधीन मतलब कि जो सरकारी सरकारी सेवा में, यानी कि सरकारी नौकरी कहीं भी कर रहे हैं, किसी भी विभाग में सरकारी नौकरी कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि अब पुलिस की नौकरी करने का मन कर रहा है उनका, और पुलिस में जाना अगर चाहते हैं, अगर स्वेच्छा से जाना चाहते हैं तो उनको पाँच वर्ष की छूट दी जा सकती है। उनकी उम्र में पाँच वर्ष की छूट दी जा सकती है, लेकिन इसके लिए उनको प्रारूप फाइव देना पड़ेगा। प्रारूप फाइव आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आगा आपको सही सही दिख रहा है तो ठीक है, नहीं सही दिख रहा है तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके नीचे होगा, देख सकते हैं, वहीं से मैंने भी लिया है। तो ये प्रारूप फाइव होगा। ये इस पर वहाँ का जो भी अधिकारी होगा, सक्षम अधिकारी होगा सबसे बड़ा, वो इस पर सिग्नेचर करके अपना मुहर लगाएगा, प्रमाणित करेगा कि आप वहाँ उसके यहाँ कार्य कर रहे हैं, किस पोस्ट पर इत्यादि, कितना तनख्वाह इत्यादि, जो कुछ भी होगा पर प्रमाणित कर देगा। यही प्रारूप फाइव होगा। क्या आरक्षण, आरक्षित श्रेणी जनरल में फाइट कर सकता है? सबसे अच्छा क्वेश्चन यही होता है लड़कों का, अधिकांश क्वेश्चन। क्या आरक्षित श्रेणी का कोई भी है, अभ्यर्थी है तो क्या जनरल में फाइट कर सकता है, उसके मार्क अधिक आ जाए तो? तो कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। यदि आप उम्र का लाभ, दो कंडीशन इसके लिए आएंगे। अगर आरक्षित श्रेणी के हैं और जनरल में फाइट करना चाहते हैं अधिक मार्क्स लाकर, तो दो कंडीशन है। पहली कंडीशन, यदि आप उम्र का लाभ ले रहे हैं, और दूसरी कंडीशन, यदि उम्र का लाभ नहीं ले रहे हैं। यदि उम्र का लाभ ले रहे हैं तो एक लाभ आपको मिल गया, और सीधी सीधी बात है कि कई आरक्षण एक साथ नहीं मिल सकते हैं। एक ही आरक्षण मिलता है जो अधिकतम होता है, एक ही आरक्षण जो अधिकतम होता है वो यदि आप दो या दो से अधिक आरक्षण के पात्र हैं तो भी आपको एक ही आरक्षण मिलेगा, वो आरक्षण मिलेगा जिससे अधिक आपको फायदा हो वही वाला मिलेगा। तो यदि आप उम्र का लाभ ले चुके हैं तो आपको ये जनरल में फाइट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक आरक्षण आप ले लिए। उम्र एक आरक्षण है तो उम्र का लाभ, आरक्षण वाला लाभ जो छूट मिल रही है, तो उम्र का लाभ ले रहे हैं, उम्र की छूट वाला लाभ ले रहे हैं, तो अगला आप जनरल फाइट नहीं कर सकते, आप अपनी कैटेगरी में फाइट करेंगे। और दूसरी है, यदि आप उम्र का लाभ नहीं ले रहे हैं, आपकी जेन्युइन उम्र है, आप उम्र की छूट नहीं ले रहे हैं, तब तो आप फाइट कर सकते हैं। फिर इस प्रकार से होगा general, general E W S, O B C, S C और एस टी, इस प्रकार से होता है। तो एस सी, एस टी में, एस टी, एस सी में जाएगा, ओ बी सी में, ई डब्ल्यू एस में, जनरल में, इस प्रकार से O B C, E W S general में जाएगा। तो इस प्रकार से नीचे से ऊपर तक आप जा सकते हैं। अब अपनी श्रेणी को लांघ कर दूसरी की श्रेणी में जा सकते हैं अगर आप उम्र का लाभ नहीं ले रहे हैं या अन्य कोई भी छूट नहीं ले रहे हैं तो, क्योंकि सिर्फ एक ही छूट अनुमन्य होती है। वैवाहिक स्थिति क्या है? वैवाहिक स्थिति है कि आपका एक ही शादी होनी चाहिए, एक से अधिक शादी आप किए होंगे तो इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, तो एक ही शादी आपके पास होनी चाहिए। ऐसे अभ्यर्थी जिनके पास एक से अधिक पति पत्नी हो, यानी कि अभ्यर्थी वो अगर महिला है, अगर महिला है तो उसके एक से अधिक पति नहीं होने चाहिए, और अभ्यर्थी अगर पुरुष है तो उसके एक से अधिक पत्नी नहीं होनी चाहिए, और अगर है तो इसका ऐसा करने का विशेष कारण विद्यमान होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल एक दे दें, एक सपोज करें एक मिस्टर एक्स है, एक मिस्टर एक्स है और मिस्टर एक्स ने एक मिस्ट्रेस एक्स, एक मिस्ट्रेस वाई शादी कर ली, ये मेल है और ये फीमेल है, इन लोगों ने शादी कर लिया और इन दोनों चाहते हैं कि हमारे बच्चे हों, इनसे बच्चे नहीं हुए, दवा दवा दारू जो भी कराए, दारू वारू नहीं कराए लेकिन दवा सवा जो कराए, उसके बाद उसके बाद भी कुछ नहीं बच्चे हुए इन दोनों से। जब बच्चे नहीं हुए, दवा कराए, डॉक्टर ने प्रमाण पत्र, एक एमबीबीएस डॉक्टर ने जब प्रमाण पत्र दे दिया कि ये ये महिला जो है बच्चे पैदा नहीं कर सकती है, अगर एमबीबीएस डॉक्टर ने प्रमाण पत्र दे दिया कि ये महिला बच्चे पैदा नहीं कर सकती, इससे बच्चे नहीं हो सकते, चाहे उसका कारण कुछ भी हो, चाहे उसकी ओवरी खराब हो, चाहे जो कुछ भी हो, तो नहीं कर सकती। तो इन दोनों ने बात किया कि तुम एक दूसरी शादी कर लो, उससे बच्चे हो जाएंगे। तो इसने दोनों की सहमति से एक दूसरी शादी कर ली, मिस्ट्रेस जेड से कर ली। तो अब मिस्टर एक्स की दो पत्नियां हो गई, दिस और दिस, दो पत्नियां हो गई। लेकिन इसका एक स्पेसिफिक कारण है ना, इसका स्पेसिफिक कारण है और वो कारण जो है कि वेरीफाइड है, एमबीबीएस डॉक्टर ने उसे वेरीफाई किया है। तो ऐसे लोगों को ये इसमें रखा जाएगा, अंदर रखा, जिनको बाहर नहीं किया जाएगा। लेकिन बिना मतलब केवल मजे लेने के लिए कई शादियां किया है तो उसको बाहर कर दिया जाएगा, तो ऐसा नहीं। चरित्र प्रमाण पत्र सक्षम अधिकारी द्वारा चरित्र प्रमाण पत्र आपसे मांगा जा सकता है, डीबी के समय चरित्र प्रमाण पत्र मांगा जाएगा। अगर सक्षम अधिकारी द्वारा टर्मिनेट ना किए गए हों आप, यानी कि आप अगर कहीं सरकारी नौकरी कर रहे हैं, किसी बड़े गलती के कारण, किसी बहुत बड़े कारण, कारण से वहाँ का अधिकारी ने आपको टर्मिनेट कर, दो चीज़ें होती है, एक सस्पेंड होता है, एक टर्मिनेशन होता है, एक सस्पेंशन होता है। अगर सस्पेंशन होता है तो अधिकतम तीन नब्बे दिनों के लिए होता है, नब्बे दिनों के बाद आपको पुनः सर्विस में ले लिया जाता है, उस समय अपनी आधी तनख्वाह भी आपको मिलती है। तो अगर सस्पेंशन सस्पेंशन हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टर्मिनेट कर देने के बाद फिर कभी आप सर्विस में नहीं जाते दोबारा कभी भी ज़िंदगी में। तो इसलिए अगर आपको टर्मिनेट कहाँ किया गया है, कहीं से किसी भी सरकारी नौकरी से टर्मिनेट किया गया है, तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। सक्षम अधिकारी द्वारा नैतिक अक्षमता का दोष सिद्ध, यानी कि कोई भी अधिकारी एडीजे लेवल का, यानी कि जज लेवल का कोई भी अधिकारी अगर ये सिद्ध कर दे कि आप नैतिक रूप से सरकारी नौकरी करने के लायक नहीं है, तो भी इस चरित्र के आधार पर आपको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। वहीं घुमा फिरा के वहीं भी बात है कि टर्मिनेट कर दिया जाए। विकलांग व्यक्ति के आवेदन कर सकते हैं। तो एक है उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी तथा मुख्य आरक्षी, इसकी नियमावली है 2015 में संशोधित की गई थी, इसको 2020 में भी संशोधित किया जा चुका है। तो ये नियमावली है, इस नियमावली के नियम संख्या छः, नियम संख्या छः कहता है कि शारीरिक रूप से विकलांग व्यक्ति इस भर्ती के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो कोई भी विकलांग व्यक्ति इसमें आवेदन नहीं करेगा क्योंकि वो एलिजिबल नहीं होगा।
लिखित परीक्षा जिनके, लिखित परीक्षा जिनके आवेदन पत्र सही पाए जाएंगे, अब लिखित परीक्षा के लिए क्या होगा, जिनके आवेदन पत्र जो फॉर्म ऑनलाइन करेंगे और उनका आवेदन पत्र सही पाया जाएगा तो उनको लिखित परीक्षा में शामिल किया जाएगा। जैसे एम सी क्यू डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, एम सी क्यू टाइप के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन चार विकल्प वाले, जो तीन सौ मार्क्स के होंगे। डेढ़ सौ क्वेश्चन तीन सौ मार्क्स से, इसका मतलब कि एक क्वेश्चन दो मार्क का होगा और आप क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका zero point five marks negative marking भी होगा। ओ एम आर बेस्ड होगा, मतलब ऑफलाइन पेपर होगा और टाइम दो घंटे का दिया जाएगा आपको। डेढ़ सौ क्वेश्चन के लिए दो घंटा यानी कि एक सौ बीस मिनट। चार भाग होंगे इसमें, सामान्य ज्ञान, सामान्य Hindi, संख्यात्मक और मानसिक योग्यता मैथ, और मानसिक अभिरुचि और तार्किक क्षमता यानी कि रीजनिंग। सामान्य ज्ञान, सामान्य Hindi, मैथ और रीजनिंग। अगर परीक्षा कई पालियों में या कई दिनों में संपन्न होती है तो नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम लागू होगा। एक ही पाली में और एक ही दिन में संपन्न हो जाती है, कम बच्चे कम बच्चे अप्लाई करते हैं तो ये सिस्टम नहीं होगा, लेकिन कई पालियों में अथवा कई दिनों में लागू होती है, परीक्षा संपन्न होती है तो नॉर्मलाइजेशन सिस्टम लागू होगा। अगर कोई गलत प्रश्न छपता है जिसका कोई भी विकल्प सही नहीं, यानी कि कोई ऐसा प्रश्न छप जाए जिस जिसका कोई विकल्प सही ना हो, यानी कि गलत प्रश्न छप जाए, तो उसके लिए सभी सभी अभ्यर्थी को अंक मिलेंगे। वो गलत प्रश्न का सभी अभ्यर्थी को अंक मिलेंगे, लेकिन वो अंक कैसे मिलेगा, अलग अलग अभ्यर्थियों को अंक भी अलग अलग मिलेगा। ऐसा नहीं है कि दो अंक सबको उठाकर दे दिया जाएगा, ऐसा नहीं होता है। सही उत्तर गुणे स्टार नहीं है गुणे है, सही उत्तर गुणे निर्धारित अंक बटे में सही प्रश्नों की संख्या। जैसे फॉर एग्जाम्पल दो लोगों को हम समझा दे रहे हैं, एक को एक ने सही उत्तर कितने का है, दो अंक का है। सही उत्तर एक एक ने सपोज करें एक व्यक्ति ने सौ अंक सही किए हैं, सौ क्वेश्चन सही किए हैं, और ये एक क्वेश्चन के दो अंक का है, बटे में प्रश्नों की संख्या कितनी है, डेढ़ सौ, तो ये कितना हो जाएगा, दो सौ बटे में सॉरी दो सौ बटे में एक सौ पचास, यानी कि चार बटे में तीन, चार बटे तीन अंक मिलेंगे उस प्रश्न के उसको। एक बच्चे ने पचास अंक केवल सही करा है और दो अंक है बटे में डेढ़ सौ कुल क्वेश्चन है, तो ये कट गया, तो दस बटे में पंद्रह यानी कि दो बटा तीन, इसको केवल दो बटा तीन ही अंक मिलेंगे, जबकि इसको चार बटा तीन अंक मिलेंगे। यानी कि जो जितना क्वेश्चन सही करेगा उसका उसका नंबर भी उसको गलत क्वेश्चन के ज़्यादा मिलेंगे। तो ये बात की बात है। अर्हताएं, योग्यताएं क्या होंगी, वो भारत का नागरिक हो, अगर भारत का नागरिक नहीं है तो तिब्बत का शरणार्थी हो जो भारत में अस्थायी निवास के उद्देश्य से आया हो, और उन्नीस सौ बासठ का जो भारत चाइना का युद्ध हुआ तो उस समय उससे पहले आ चुका हो।
पीआईओ, अगर पीआईओ हो, पीआईओ का मतलब person origin Indian origin, person Indian origin मतलब जिसके माता पिता अथवा दोनों अथवा दोनों में से कोई एक भारत का नागरिक रहा हो अथवा दादा दादी कोई भी भारत का नागरिक रहा हो और वो वर्तमान में विदेश में रह रहा हो, विदेश की नागरिकता उसके पास हो, तो उसे पीआईओ बोला जाता है। अगर पीआईओ का कोई व्यक्ति है और भारत में अस्थायी निवास करने के उद्देश्य से आया है तो उसको शामिल किया जाएगा। अधिमानी अर्हताएं, प्रेफरेंस। प्रेफरेंस क्या होगा? अन्य बातें समान होने पर, यानी कि बहुत सारे को मार्क्स में सबका बहुत सारे लड़कों का समान मार्क्स आ गया एग्जाम में, तो प्रेफरेंस कैसे दिया जाएगा? अगर डोएक अथवा नाइलिट के सोसाइटी से कोई ओ लेवल का प्रमाण पत्र किया हो, ओ लेवल कर चुका हो, चाहे वो इंस्टीट्यूट से किया हो, चाहे सेल्फ किया हो, किसी भी प्रकार से किया हो, ओ लेवल किया हो, तो उसको फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा। या प्रादेशिक सेना में कम से कम दो अंक, कम से कम दो वर्ष तक की सेवा की हो, अथवा एनसीसी का बी सर्टिफिकेट हो, तीन सर्टिफिकेट होते हैं आपको पता होगा, ए बी और सी, पहले ए मिलता है फिर बी मिलता है फिर सी मिलता है, तो एनसीसी का बी सर्टिफिकेट तक हो तो इन्हें प्रेफरेंस दिया जाएगा। दूसरे प्रेफरेंस में यह है, इसके बाद भी, इस प्रेफरेंस देने के बाद भी कुछ लोगों के अंक समान हो जाते हैं तो अधिक उम्र वाले व्यक्ति को प्रधानता दी जाएगी, प्रेफरेंस दिया जाएगा, जिसकी उम्र अधिक होगी उसको ही पहले रखा जाएगा, उसको प्रेफरेंस दिया जाएगा। इसके बाद भी कुछ लोग समान हो जाते हैं, मार्क्स में आ जाते हैं, तो अंग्रेजी वर्णमाला से अन्य इंग्लिश उसका हाई स्कूल का मार्कशीट पर जो भी नाम अंकित होगा, जो नाम उसका होगा, अंग्रेजी वर्णमाला से उठाकर प्रेफरेंस दे दिया जाएगा जो पहले आएगा। उसके बाद पीएसटी होगा, लिखित परीक्षा के बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा। मेल के लिए, मेल के लिए हाइट होगी एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, जनरल ओबीसी एससी तीनों के लिए, और एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर हाइट होगी। चेस्ट नापा जाएगा 79 सेंटीमीटर जनरल ओबीसी और एससी तीनों के लिए, और 77 सेंटीमीटर एसटी के लिए। और सभी वर्ग, सभी लोगों के लिए कम से कम 5 सेंटीमीटर का फुला होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपकी 79 सेंटीमीटर सीना नापी गई है तो फुलाएंगे, ऐसे फुलाएंगे तो 5 सेंटीमीटर तक फूलना चाहिए, यानी कि चौरासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए। या एसटी के लिए 77 नापा गया तो बयासी, पाँच फुलाकर बयासी हो जाना चाहिए, इस प्रकार से। फीमेल के लिए क्या होगा, हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर होगी जनरल ओबीसी और एस सी तीनों के लिए, और एसटी के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होगी। वेट जो है सभी लोगों के लिए, सभी कैटेगरी के लिए कम से कम 40 किलोग्राम होना चाहिए। ये सब न्यूनतम है, इससे अधिक होता है तो अच्छी बात है, लेकिन कम से कम इतना होना चाहिए। अभ्यर्थी जो अपने पीएसटी से संतुष्ट नहीं है वह पुनः वहीं अपील कर सकते हैं। इतना पीएसटी करने के बाद उसी दिन अगर कोई संतुष्ट नहीं, सोच रहा है कि हमारे साथ गलती हो रहा है, गलत हमारा मेजरमेंट किया गया है, तो उसी समय पुनः पुनः रीअपील कर सकता है उसी समय, वहीं पर रीअपील कर, बड़ा अधिकारी बैठा रहता है, वहीं पर रीअपील कर सकता है, उसका दोबारा नापा जाएगा, दोबारा दूसरा आदमी नापेगा और वहीं पर फिर से मेजरमेंट लिया जाएगा। दोबारा में फेल होता है तो उसे फेल कर दिया। उसके बाद पीईटी आएगा, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, यह भी क्वालिफाइंग नेचर का होगा, जिसे मेल के लिए चार दशमलव आठ किलोमीटर यानी कि अड़तालीस सौ मीटर, अड़तालीस सौ मीटर पच्चीस मिनट में दौड़ना होगा, क्वालिफाइंग नेचर का होगा। और फीमेल के लिए दौड़ होगी दो दशमलव चार किलोमीटर मतलब चौबीस सौ मीटर, ये चौदह मिनट में फीमेल के लिए दौड़ पूरा करनी होगी। तो बस इतना ही। ये अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, Video को शेयर कर दें और अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं। धन्यवाद।